Hello friend, welcome to our channel Solution. जैसा कि आप जानते हैं, हमने स्टार्ट किया हुआ है drug acting on digestive system और उसके अंदर हमने बात किया हुआ है peptic Ulcer के बारे में। अभी तक आपने लगभग काफ़ी सारे पार्ट देख चुके हैं peptic Ulcer के बारे में और आखिरी पार्ट में अभी आपने देखा रिसेंट में कि जो हमारे Antacid हैं, चाहे वो सिस्टमिक हों चाहे वो नॉन सिस्टमिक हों, वो हमारे एसिड के सिक्रेटेड पार्ट को न्यूट्रल करने का काम करते हैं। यानी कि ये एसिड के सिक्रेशन को इनहिबिट नहीं करेंगे, बल्कि जो एसिड का सिक्रेशन हो चुका है हमारे जीआईटी में प्रेजेंट stomach में, इसको ये न्यूट्रल करके आपको एसिडिटी की वजह से जो डिस्कम्फर्ट कॉज होगा उससे रिलीफ प्रोवाइड कराने में आपकी मदद करेंगे। तो चलिए अब हम एक छोटे से पावर पॉइंट एनिमेशन की मदद से ये देख लेते हैं कि कैसे हमारा Antacid काम करता है, कैसे ये जीआईटी में प्रेजेंट एसिड को न्यूट्रल करेगा और एक बार अगर मैं इस चीज़ को मिमिक करने की कोशिश करूं तो वो कैसा रिस्पॉन्स शुरू करता है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा पावर पॉइंट, बहुत ही सिंपल सा वन टू वन एनिमेशन। सबसे पहले कंसिडर करते हैं हम एक stomach. यही वो पार्ट है जहां पे हमको आगे जाकर के एसिड और आपके Antacid का इंटरेक्शन देखना है। यही वो पार्ट है जहां पे हमारे पराइटल सेल पाए जाते हैं और वो एसिड के सिक्रेशन को स्टार्ट करते हैं। एसिड का सिक्रेशन स्टार्ट होने के कई कारण हैं, कई फेजेस हैं। वैगल फेज है, आपका लोकल हिस्टामिन रिलीज है, वैसे ही कोलिनर्जिक सिस्टम है। और ख़ास करके अगर मैं बात करूं तो जब हम फूड लेते हैं, जब कभी हम खाना खाते हैं, उसके बाद एसिड का सिक्रेशन और ज़्यादा स्टिमुलेट हो जाता है क्योंकि उनको हमें डाइजेस्ट करना होता है। तो कंसीडर करता हूं एक ऐसा स्टेप जहां पे हम बात करेंगे फुल फुल फ्लेज्ड stomach की, यानी कि जब हम फूड को पूरी तरह से यूज़ कर चुके होंगे। सो यहाँ पे जो फूड है वो इनिशिएट करेगा एसिड के सिक्रेशन को, और ये जो फूड है जैसे ही हमारे stomach में पहुंचेंगे, हमारे जितने भी सेंसिंग नर्व हैं ये इनके सिग्नल को स्टार्ट करते हुए हमारे डिफरेंट डिफरेंट फीडबैक मैकेनिज्म के थ्रू अब पराइटल सेल को एक्टिवेट करेंगे ताकि एचसीएल का सिक्रेशन, जिसको हम डाइजेस्टिव एंजाइम भी कहते हैं, उनको वो स्टार्ट कर सके। सो अभी आपने देखा कि ये जो फूड है वो कैसे हमारे stomach में एंटर कर रहा है। ये जो फूड stomach में एंटर करते हैं वैसे ही हमारे बॉडी के ये जो आप रेड कलर में पार्ट देख रहे हैं, ये है हमारा parietal cell. Parietal cell hydrochloric acid, simply इसको अगर केमिकल नेचर के बारे में बात करें, बायोलॉजिकल भाषा में बात करें तो डाइजेस्टिव एंजाइम, ये सीक्रेट करना स्टार्ट करता है एचसीएल को। तो ये जैसे ही फूड आया वैसे ही ये हमारा पराइटल सेल एसिड के सिक्रेशन को अब स्टार्ट कर रहा है। ये जो एसिड का सिक्रेशन है ये अब हमारा डाइजेस्टिव जूस इस फूड को डाइजेस्ट करने में मदद करेगा। अगर कुछ हद तक ये जो एसिड है इनका सिक्रेशन बढ़ जाता है ड्यू टू सम नोन और अननोन रीजन, और जितनी आवश्यकता थी फूड को डाइजेस्ट करने में उतने यूज होने के बाद अगर कुछ मात्रा में एसिड बचता है तो अब ये हमें एसिडिटी की प्रॉब्लम कॉज करेगा और इसे साधारण भाषा में हम अम्लीयता या हाइपर एसिडिटी कहते हैं।
इस एसिडिटी को न्यूट्रल करने के यूं तो दो मेन तरीके होते हैं, या तो आप एसिड के सिक्रेशन को इनहिबिट कर दें, लेकिन यहाँ पे हम बात कर रहे हैं Antacid की, तो अब सिक्रेशन तो ऑलरेडी हो चुका है तो इसको हम इनहिबिट नहीं कर पाएंगे और ना ही इसको वापस इसके पैराइटल सेल में भेज पाएंगे। तो जो एसिड एक्सेस में है जिसकी वजह से हमें एसिडिटी हो रही है, हमारा टारगेट यहाँ पे ये होगा कि हम इसको न्यूट्रल कर दें। जैसा कि आप यूज़ करते हैं कोल्ड ड्रिंक, आप यूज़ करते हैं इनो, आप यूज़ करते हैं सोडा, तो वो भी इसी प्रिंसिपल पे काम करते हैं जिसको नॉन सिस्टमिक Antacid भी हम कह सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सिस्टमिक या नॉन सिस्टमिक के बारे में डिस्कस ज़्यादा नहीं करूँगा, मैं एक ओवरऑल मैकेनिज्म के बारे में डिस्कस कर रहा हूँ। तो अगला जो स्टेप है वो आप देखिए, जो एच सी एल है हमारा डाइजेस्टिव जूस है, इसमें का ये H है, H plus plus C L minus का जो H है ये आगे जाकर के हमारे Antacid के साथ इंटरेक्ट करेगा। तो अभी आप अपने स्क्रीन के राइट साइड में सेंटर में देख सकते हैं कि हमने कोई Antacid लिया है, जिसका एग्जांपल की बात करूं तो सोडियम बाइकार्बोनेट है। ये Antacid आगे जाकर के हमारे जीआईटी में पहुंचेगा अगर आप एसिडिटी को न्यूट्रल करना चाहते हैं तो। ये जो NaHCO3 है, सोडियम बाइकार्बोनेट है, अब यहाँ पे एक टैबलेट के फॉर्म में होगा। जैसे आप मार्केट में कई सारे टैबलेट यूज़ करते हैं इस तरह के एसिडिटी के सेंसेशन को कम करने के लिए, बर्निंग सेंसेशन को कम करने के लिए। तो ये जो Antacid का टैबलेट है अब हमने ओरल रूट से अपने जीआईटी तक पहुँचाया। ये जो टैबलेट है जिसका हम कॉन्स्टिट्यूएंट अगर बात करें तो सोडियम बाइकार्बोनेट है, जिसको अगर हम मैं बात करूं टैबलेट के फॉर्म में अगर ले सकते हैं तो, अदरवाइज अगर आप सिस्टमिक के बारे में बात करेंगे तो ये सिस्टमिक भी हो सकता है। तो just it is for explanation, हम यहाँ पे सिस्टमिक और नॉन सिस्टमिक के बारे में ज़्यादा एक्सक्यूजली नहीं देखने वाले हैं। तो ये जो Na plus H C O three minus है हमारे Antacid का, ये अब इंटरेक्ट करेगा different different present of ion in the stomach के साथ। आगे का स्टेप देखिए, ये जो H plus है अब आप एरो के रूप में देख सकते हैं, ये इसके साथ कोलैबोरेट होगा, इनके साथ अटैच होंगे। तो क्या बनेगा, अब ये बनाएंगे Na plus H C O three और जो H आया वो ये बना लेगा H2CO3। H2CO3 और जो Na बना है वो आगे जाके पेनक्रियाज के साथ अलग अलग कंडीशंस में यूज होंगे और कुछ हद तक आपके सिस्टमिक तरीके से एब्जॉर्ब भी हो जाएंगे। तो हम यहाँ पे देखा है कि H plus के साथ अटैच होने के कारण से ये कैसे अटैच हो रहे हैं, ये हो रहे हैं हमारे Na plus H C O three minus के केस में। अब ये बन गया हमारा H2CO3। आगे का जो स्टेप है वो देखिए H2CO3 फिर से बाइफर्गेट हो जाएगा H2O plus CO2 में। H2O plus CO2 ये दिखा रहा है कि अब हमारा जो न्यूट्रलाइजेशन ऑफ एसिड था वो कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे जो CO2 बना है यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड जो बना हुआ है वो डकार के फॉर्म में हमारे ओरल रूट से बाहर निकल सकता है। तो ये हो गए हमारे एक सिंपल सा प्रोसेस जहाँ पे हमारा Antacid बाइफर्गेट हुआ H2O और CO2 में।
After the neutralization of acid. आगे जाकर के आप देखेंगे तो ये जो एसिड आप एरो में देख रहे हैं, इसको मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। यहाँ पे हमारा जो काम है Antacid का वो यहाँ पे हो चुका है। सो ये जो एसिड है, अब ये एसिड हमारे लिए डिस्कम्फर्ट कॉज करेगा। तो this acid is causing discomfort due to the hyper acidity. हमारा ऑब्जेक्ट ये है कि इसको न्यूट्रल करें। तो अभी आपने देखा कि Antacid इसको न्यूट्रल कर चुका। अगर मैं ये थोड़ी देर के लिए सोचूं, अगर ये मैं देखूं कि ओरल जो Antacid हैं, नॉन सिस्टमिक Antacid हैं, वो काम कैसे करते हैं, तो इसको समझाने के लिए चलिए एक रफ एक्सप्लेनेशन लेते हैं। ये लॉजिकली है, ये थ्योरेटिकली नहीं हो सकता। तो जब हम सोचते हैं कि हम पूरे एसिड को अगर एक बीकर में कंसिडर करें, अगर हम अपने stomach को एक बीकर माने, तो उसको रिप्रेजेंट करने का ये प्रोसेस देखिए। इसमें अभी आपने जो देखा ये फील होता हुआ, ये है हमारा एसिड, जिसकी संख्या फिलहाल ज़्यादा हो गई है डाइजेस्टिव जूस का, तभी तो ये हाइपर एसिडिटी कॉज कर रहा है। अब हम लेते हैं इसको बैलेंस करने के लिए Antacid का टैबलेट, जो कि मार्केट में आसानी से मिलता है। इस टैबलेट को अगर हम लेते हैं तो ये जो टैबलेट है आगे जा करके हमारे डाइजेस्टिव सब्सटेंस को यूज़ करेगा, फ्लूइड को यूज़ करेगा और डिसइंटीग्रेट और डिसॉल्व होंगे। और अल्टीमेटली ये जो हमारा एसिड था, इसको देखिए, ये हमारा एसिड था और इसको इसने न्यूट्रल कर दिया। तो इस Antacid की टैबलेट ने हमारे एसिड को न्यूट्रल किया और इस तरीके से हमारा जो हाइपर एसिडिटी की प्रॉब्लम थी वो अब सॉल्व हो गई और इसकी वजह से जो डिस्कम्फर्ट जनरेट हो रहा था वो अब पूरी तरह से जा चुका होगा। सो फ्रेंड, आज के इस छोटे से पावर पॉइंट को यूज़ करते हुए one to one step by step procedure में आपने देखा कि कैसे एसिड का जो सिक्रेशन है वो फूड के द्वारा स्टार्ट होता है और इसके अधिक एसिडिटी कॉज करने की वजह से हमको जब डिस्कम्फर्ट कॉज होता है तो उसको बैलेंस करने के लिए हम Antacid लेते हैं। वो सिस्टमिक Antacid कैसे काम करेगा और मार्केट में मिलने वाले जो नॉन सिस्टमिक Antacid है वो कैसे न्यूट्रल करते हैं हमारे एक्सेस HCl को डाइजेस्टिव सिस्टम में। ये था आपका समझाने के लिए सिंपल सा एक्सप्लेनेशन। आप अपने मेन एग्जाम में इस डायग्राम को एक्सप्लेन कर सकते हैं, ड्रॉ कर सकते हैं। इससे आपका जो आंसर है वो काफ़ी ज़्यादा प्रेजेंटेबल बनेगा और इम्प्रेसिव भी होगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का प्रेजेंटेशन समझ में आया होगा। मैं आपके फीडबैक की पूरी तरह से उम्मीद करता हूँ। आप अपने कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको हमारा इस तरह का एफर्ट कैसा लगता है, ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले और इस तरह के और भी एनिमेशन आपके लिए लेकर के आते रहें। So friend, thank you very much for watching this video. Wish you all the best for your exam, semester exam, sessional exam and all kind of exam. नमस्कार।